जितना नुकसान अमेरिका के द्वारा चाइनीज़ semiconductor Industry पे पिछले तीन चार सालों में भी नहीं किया गया था, उससे कई ज़्यादा नुकसान अमेरिका ने एक ही झटके में कर दिया है। रिसेंटली अमेरिका के द्वारा china से आने वाले जो भी सेमीकंडक्टर्स थे उनके ऊपर जो टैरिफ्स है उसको 100% से बढ़ा दिया गया था। जी हाँ, ये डेवलपमेंट हमें आज से कुछ ही दिन पहले देखने को मिली। और साथ ही में हमने देखा कि japan की जो बड़ी-बड़ी सेमीकंडक्टर कंपनीज हैं, जिसमें कि एक नहीं दो नहीं बल्कि बहुत सारी ऐसी कंपनीज थी जो कि japan में फंक्शन कर रही, जो कि china में फंक्शन कर रही थी, जैसे टोक्यो इलेक्ट्रॉन, डिस्को हुआ और भी कई सारी कंपनियां हैं, उन्होंने ऐलान किया है कि वो ग्रेजुअली अपना जो भी ऑपरेशंस हैं उसको china से बाहर निकालने वाले हैं। और इसका दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिशियरी अगर कोई उभर के निकला है तो वो है हमारा भारत, क्योंकि ये सभी कंपनियां जो कि अपने आप को china से बाहर निकाल रही हैं, ये अब धीरे-धीरे इंडिया में प्रवेश करने की तैयारी कर चुकी हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैं जिन कंपनीज़ की बात कर रहा हूँ ये कोई छोटी-मोटी कंपनीज़ नहीं हैं। दुनिया की जो टॉप कंपनीज आती हैं, दुनिया की टॉप कंपनी में आने वाली number eight company Applied Materials USA की कंपनी है, भारत में आना चाहती है। उसके बाद बारहवें नंबर पे आने वाली कंपनी लैम रिसर्च, ये भारत में आना चाहती है। पंद्रहवें नंबर पे आने वाली कंपनी के एल ए, ये सारी अमरीकी कंपनियां हैं, सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग करती हैं और ये भारत के अंदर प्रवेश करना चाहती हैं। सिमिलरली japan की भी बात करूं तो जानी मानी कंपनी टोक्यो इलेक्ट्रॉन दुनिया में सत्रहवें नंबर पर आती है, डिस्को कॉरपोरेशन दुनिया में चौबीसवें नंबर पर आती हैं। ये भी दोस्तों तैयारी कर रही हैं कि हम किस तरीके से भारत के अंदर अपने जो semiconductor मैन्युफैक्चरिंग के बेसिस हैं उनको किसी ना किसी तरीके से सेटअप कर सकें। बात करेंगे इसी पूरी स्टोरी के बारे में। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल राइट, सो पिछले महीने की बात है, हमें ये खबर देखने को मिली थी बाइडन सरकार के द्वारा एक ही झटके में china से आने वाला बहुत सारा सामान था जिसके ऊपर उन्होंने सडनली जो इंपोर्ट टैरिफ्स है उसको बढ़ा दिया था। इसमें प्राइमरीली बाइडन सरकार के द्वारा दो चीज़ों को निशाने पे लिया गया था। एक तो था वहाँ से आने वाले जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं एंड दूसरा जो china से आने वाले सेमीकंडक्टर की आइटम्स हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर सरकार, बाइडन सरकार के द्वारा जो ड्यूटीज़ थी उनको चार गुना कर दिया गया था। अभी तक 25% ड्यूटीज़ लगती थी, लेकिन सरकार ने बढ़ा करके सडनली उसको 100% कर दिया था। और उसके बाद जो सेमीकंडक्टर के आइटम्स थी उनके ऊपर ड्यूटीज़ 25% लगती थी और उसको बढ़ाते हुए सीधा यहाँ पे 50% कर दिया था। ऑब्वियसली इसका बहुत बड़ा नुकसान china को हुआ। china ने बल्कि इस चीज़ को लेकर बहुत विरोध भी किया, लेकिन अमेरिका ने कहा जी नहीं, हम तो ऐसा ही करने वाले हैं। और अमेरिका ने यहाँ पे जस्टिफिकेशन ये दी थी कि असल में China के कई सारी कंपनियाँ हैं और कई सारे चाइनीज़ नेशनल्स हैं जो कि अमेरिका का जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसको अमेरिका से चोरी करने का प्रयास कर रही हैं। इसीलिए हम लोग इतने ज़्यादा कड़े मेजर्स हैं जो कि china के खिलाफ ले रहे हैं। इसको लेकर वैसे आपको बताना चाहूँगा, दो से तीन चाइनीज़ नेशनल्स हैं जिनको कि अमेरिकी गवर्नमेंट के द्वारा हिरासत में भी लिया गया है, जो कि सेमीकंडक्टर कंपनीज में काम करती हैं। एंड सिमिलरली इन्हीं को फॉलो करते हुए japan के द्वारा भी काफ़ी बड़े कदम लिए गए हैं। japan आपको मालूम होगा अमेरिका का बहुत पुराना पार्टनर है, क्वाड में भी japan अमेरिका के साथ आता है और इसीलिए japan की भी बहुत सारी कंपनीज बेसिकली अपने आप को china से बाहर निकालने का प्रयास कर रही हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा अगर किसी को हो रहा है तो वो भारत को ही हो रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जानी मानी न्यूज़ एजेंसी निकेई एशिया का ये आर्टिकल है, India attracts chip making equipment companies as China alternative. और यहाँ पर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट हमें देखने को मिली है वो ये है कि एक जाना माना इंडस्ट्री एसोसिएशन है जिसको सेमी कहा जाता है, ये दोस्तों सेमीकंडक्टर्स की एग्जीबिशंस करवाते हैं पूरी दुनिया भर में। इसने अभी तक जो सेमीकंडक्टर एग्जीबिशंस को कंडक्ट करवाया है इस ग्रुप ने, वो या तो अमेरिका में होती थी या japan में, यूरोप में, ताइवान में, साउथ कोरिया में, यहाँ तक कि china में भी होती थी। लेकिन पहली बार हमें ये देखने को मिला है कि ये वाली जो एग्जीबिशन है उसको अब भारत में कंडक्ट किया जा रहा है और ये वाली एग्जीबिशन को नई दिल्ली में कंडक्ट किया जाएगा आने वाले सितंबर के महीने में। और यहीं पर हमने देखा कि ये सारी की सारी कंपनियां जो कि अपने आप को china से डी लिंक कर रही थी, बाहर निकाल रही थी, ये सारी की सारी कंपनियां अब भारत के अंदर आ रही हैं। मैंने आपको शुरुआत में ही बताया, अमेरिका की अप्लाइड मटीरियल्स, लैम रिसर्च, उसके बाद के एल ए और उसके बाद japan की टोक्यो इलेक्ट्रॉन डिस्को कॉरपोरेशन, ये अलग-अलग कंपनियां हैं। इन्होंने बल्कि अपने प्रस्ताव भी सामने रख दिए हैं। टोक्यो इलेक्ट्रॉन की बात करें, इन्होंने कहा है कि we will show equipment for wafer deposition. Disco ने कहा है कि हम लोग बैक एंड प्रोसेसेस जैसे कि ग्राइंडिंग हुआ, वेफर डाइसिंग हुआ, इन सब चीज़ों के लिए हम लोग इंडिया में प्लांट बनाना चाहते हैं। डिस्को ने साथ में ये भी कहा कि अभी तक इंडिया की मार्केट को टारगेट करने के लिए हम लोग का जो ऑफिस था वो सिंगापुर से ऑपरेट करता था, लेकिन अब हम लोग एक लोकल ऑफिस को इंडिया में ही बनाना चाहते हैं। और भी कई सारी कंपनियों ने अपने यहाँ पे प्लान्स को शोकेस किया है। japan की टेस्टिंग कंपनी है एडवांस टेस्ट, ये कह रही है कि हम इंडिया में सेल्स ऑफिस खोलना चाहते हैं। कैनन जानी मानी कंपनी है, इन्होंने कहा है कि हम भी देखते हैं कि इंडिया एक बहुत बड़ा ग्रोथ पिलर है और इसीलिए हम लोग भी यहीं पर आकर के इन चिप्स को इंडिया में ही मैन्युफैक्चर करना चाहते हैं। अमेरिका की कंपनियां लैम रिसर्च हुई, अप्लाइड मटेरियल्स हुई, अप्लाइड मटेरियल्स ने अनाउंस किया है कि वो भारत में आकर के 400 मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का निवेश एक डेवलपमेंट सेंटर को सेटअप करने के लिए करना चाहती हैं। सवाल ये आता है कि सडनली हमें इतना ज़्यादा जो ये फेरबदल है ये आखिरकार क्यों देखने को मिल रहा है। देखिए, इसके पीछे रीजंस बड़े क्लियर हैं।
इंडिया बहुत सारी चुनौतियों को एक टाइम पे फेस करता था, पानी की शॉर्टेज हुई, बिजली की शॉर्टेज हुई, लेकिन वो सारी की सारी चुनौतियों को धीरे-धीरे हमारी गवर्नमेंट के द्वारा सॉर्ट आउट कर दिया गया है। यही एक बहुत बड़ा रीज़न रहा कि पिछले 2-3 सालों में हमने देखा कि एप्पल के द्वारा अपनी बहुत मेजर लेवल की आईफोन प्रोडक्शन को इंडिया में शिफ्ट कर लिया गया है। अगर मैं आंकड़ों की बात करूं तो एप्पल के द्वारा दोस्तों ऑलमोस्ट 14 बिलियन डॉलर्स का जो आईफोन का प्रोडक्शन है वो केवल भारत के अपने अलग-अलग प्रोडक्शन यूनिट से किया जाता है। आंकड़े ये भी बताते हैं कि टोटल अगर हम लोग देखें तो ऑलमोस्ट 14% ऑफ टोटल आईफोन की प्रोडक्शन अब केवल भारत से ही होती है। अब देखिए, जब एप्पल जैसी कंपनियां, सैमसंग जैसी कंपनियां अपने लैपटॉप्स को, अपने स्मार्टफोन्स को भारत में ही मैन्युफैक्चर कर रही हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो यहाँ पे semiconductor चिप्स बनाने वाली कंपनियां हैं वो भी तो भारत में ही आएंगी, बिकॉज आखिरकार ये वाली जो चिप्स हैं ये अल्टीमेटली लगती तो इन्हीं डिवाइसेस में हैं। तो ये एक मेजर रीज़न रहा। पहले इंडिया ने अपनी गलतियों को ठीक करा, अपनी शॉर्टकमिंग्स को ठीक करा और उसी बेसिस पे ये वाली कंपनियां भारत में आईं और आज उसी बेसिस पे जो सेमीकंडक्टर कंपनियां हैं वो भी भारत में प्रवेश करना चाहती हैं। इतना ही नहीं, सबसे बड़ा पुश मैं यहाँ पे मानता हूँ और हमें इस चीज़ को लेकर थैंक्स करना चाहिए टाटा ग्रुप का, क्योंकि टाटा ग्रुप ने ही सबसे पहले आगे बढ़कर के ये चीज़ अनाउंस करी कि हम भारत का सबसे बड़ा सेमीकंडक्टर प्लांट बनाएंगे गुजरात के धोलेरा में। इन्होंने अनाउंस किया कि हम भारत में सीधा 11 बिलियन डॉलर का निवेश करने वाले हैं, जो कि अगर हम लोग उसको रुपीस में देखें तो ऑलमोस्ट इक्यानवे हज़ार करोड़ का निवेश है जो कि इनके द्वारा यहाँ पे अनाउंस किया गया है। And this became one of the very very major reason कि जब टाटा इतना बड़ा निवेश कर रहा है तो ऑब्वियसली और भी कई सारी कंपनियां थी जिन्होंने कहा कि हम भी अब भारत में आकर के निवेश करना चाहते हैं। और इसी का आज हम परिणाम देख रहे हैं कि सबसे पहले ये इतनी बड़ी एग्जीबिशन भारत में होने वाली है और दूसरी बात, ये सारे के सारे जो ये बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, टोक्यो इलेक्ट्रॉन, डिस्को, कैनन, उसके बाद अप्लाइड मटेरियल्स, लैम रिसर्च, इन सभी के दोस्तों इस एग्जीबिशन में बूथ्स लगने वाले हैं, क्योंकि ये सभी इंडिया में आकर के अपना जो बेस है इसको सेटअप करने में इंटरेस्ट शोकेस कर चुके हैं। और अगर आप डेटा एक और भी है उसको देखें तो एक पॉपुलर एजेंसी है जिसका नाम है counter point technology market research. ये टेक्नोलॉजी कंपनी ये कहती है कि इंडिया की सेमीकंडक्टर की जो मार्केट है ये 2026 में चौंसठ बिलियन डॉलर को टच कर जाएगी। 2019 के साइज़ के हिसाब से ये वाली जो मार्केट है इंडिया की ऑलमोस्ट 3 गुना हो जाएगी। तो ऑब्वियसली स्कोप काफ़ी है। यही रीज़न है कि बहुत सारी कंपनियां सडनली अब इंडिया की तरफ हमें मूवमेंट करती हुई दिख रही हैं।
देखते हैं क्या होता है। टास्क आसान नहीं है, क्योंकि अगर मैं आपको वैसे आंकड़े बताऊं, आज की डेट में भी अगर हम चिप चिप इक्विपमेंट मार्केट की बात करते हैं तो इसमें china का बहुत बड़ा शेयर है, इंडिया का बहुत कम शेयर है। लेकिन दोस्तों शुरुआत कहीं से तो करनी पड़ेगी। ऐसा ही हमें एप्पल आईफोन्स के केस में देखने को मिला था। एक टाइम था china का शेयर बहुत बड़ा था, इंडिया का शेयर ज़ीरो परसेंट था, लेकिन आज आप देखिए पिछले केवल तीन वर्षों के अंदर अंदर एप्पल आईफोन्स का जो शेयर है वो फोर्टीन परसेंट है, जो कि इंडिया के अंदर हमें बनता हुआ देखने को मिलता है। उम्मीद करते हैं कि यहाँ पर भी हमें ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस देखने को मिलेंगे। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूँगा कि Unacademy के लर्नर्स के द्वारा 2023 के एग्जामिनेशन में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस करके दिखाया गया है। पूरी लिस्ट में दोस्तों 315 से भी अधिक लर्नर्स एंड टॉप 10 में चार लर्नर्स Unacademy के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी कर रहे थे। आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ जुड़ करके शुरू कर सकते हैं। हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग में, नई दिल्ली के मुखर्जी नगर में एंड उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। सभी सेंटर्स में हम लोग आपके लिए जीएस कोर्सेज को अनाउंस कर चुके हैं फॉर 2025 एंड 2026 और इन जीएस कोर्सेज के साथ साथ CSAT, essay writing, current affairs coverage, test series और साथ में educator interaction, one is to one mentorship, सभी चीज़ें आपको अवेलेबल करवाई जाती हैं। फिर भी कोई डाउट है आप सेंटर्स को विजिट कर सकते हैं या फिर आप नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन भी कर सकते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.